कानून विवस्ता को बड़ा मुद्दा बनाकर सत्ता में आई बीजेपी आज कानून विवस्ता के मोर्चे पर ही बुरी तरह घिर गई है इलाबाद हाई कोट के चीफ जस्टिस ने उन्नाव मामले पर सुनवाई करते हुए यहां तक कह दिया कि उत्तर प्रिदेश में कानून विवस्ता पूरी तरह धौस्त हो गई है उन्नाव जैसे मामले ने पुलीस की लाचारी और बेवसी को साफ कर दिया है इस मामले में पहले तो पुलीस का लाचार रवया सामने आया उसके बाद सूबे के डीजेपी का आरूपी विधायक को माननिय कहना सरकार की और किरकिरी करा गया आज स्पेशल वोईस में समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर एंकाउंटर वाली पुलीस अचानक कमजोर कैसे हो गई कैसे एक आरूपी विधायक ने योगी सरकार के तमाम दावों की पोल खोल कर रग दी आप देखते रहे हमारी खास पेशकश नारा था बेटी बचाओ लेकिन अब बदल चुका है सरकार का नारा विधायक बचाओ का खेल है सारा विधायक बचाओ के खेल में सबसे बड़ा खुलासा यह विधायक जी का ड्रामा है सरकार को दबाव में लेने के लिए जातिवाद की चपेट में एक रेप का आरोपी हो जाता है माननिये हम लोगों ने जो माननिये विधायक के विरुद जो बलापकार का आरोप लगाया गया है मुखिया बेकार कैसी सरकार सूबे की पूर्व सीयम अखिले श्यादव ने उननव काउंट को लेकर सरकार को दोशी बताया है तमाम आरोप लगाए हैं लेकिन उससे पहले आपको ग्रैफिक्स के जरिये दिखाते हैं कि उननव रेप मामले में अब तक क्या क्या हुआ है परीवार मेडिकल चेक अब के लिए राजधानी पहुँचा मेडिकल के बाद पीडिता और उसके परिवार को लेकर CBI टीम जोरूरल ऑफिस पहुची पीडिता के चाचा बोले प्रश्रासन विधाया को बचाने में लगा था मेडिकल के बाद CBI ने पीडिता से पूछताच शुरू की शनिवार सुबा CBI की तीन सदसे टीम होटल पहुँची CBI ने परिवार के लोगों को किसी से बाचित करने से रोका है CBI ने कुलदीब सेंगर को गिरफतार करने के बाद उनका मेडिकल भी कराया था CBI कोच में कुलदीब सेंगर की पेशी की गई विधायक का मुबाइल CBI ने जब्द किया CBI ने सेंगर के दोनों मुबाइल फोन अपने कबजे में लिए CBI को सौपी कॉल डिकॉर्डिंग पीडिता के चाचा ने CBI को कॉल डिकॉर्डिंग भी सौप दी है पीडिता की मा, बहन और पीडिता की दादी से CBI ने अलग-अलग पूच ताच की उन्नम मामले में गिरफतार बीजेपे विधाक सेंगर को आज CBI ने कोट में पेश किया है पिछले पाँच दिनों से चले आ रहे घटना क्रम में आज एक बात अलग दिखी और वो थी सेंगर की अकड गिरफतारी से पहले खुद पर भरोसा जताने वाले सेंगर का भरोसा CBI के शिकंजे में आने के बाद कुछ इस कदर डगमगाया कि वो अब भगवान पर भरोसा करने लगे है ये हम नहीं पेशी पर आए कुलदीब सेंगर ने मीडिया के सवालों के जवाब में कहा है ग्यांग रेप और पीडिता के पिता की हत्या के मामले में CBI के शिकंजे में आए बीजेपी विधायक कुलदीब सेंग के तेवर बदलते दिख रहे हैं जरा इन दो तस्वीरों को देखिए पहली तस्वीर तब की है जब वो चार दिन पहले सीम योगी से मिलकर निकले थे और दूसरी तस्वीर आज की है इन चार दिनों में सेंगर के तेवर और चेहरे के हाव भाव बदले हुए दिख रहे हैं साफ कहें तो अकर कम होती दिख रही है सीम से मिलने के बाद जब सेंगर मीडिया के सामने आये थे तब उनको भरोसा था कि वो पाक साफ पच निकलेंगे लेकिन सीबी आई की गिरफ्ट में आने के बाद सेंगर का भरोसा खुद पर से डोल गया और भगवान पर भरोसा बढ़ गया चेहरे की शिकन बता रही है कि अकर भी खत्म हो गई है दरसल सेंगर को जार्च एजिंसी ने आज कोर्ट में पेश किया इससे पहले तरके ही कुलदीव सिंग का मेडिकल करा लिया गया था सीबी आई की गिरफ्ट में सेंगर से आज भी लंबी पूश्टाच की गई मामले से जुड़े कई सवाल सीबी आई की अफसरों ने उनसे पूछे दरसल ये सरकार की नाकामी ही थी जो सेंगर इतने दिन तक खुले खूमते रहे इसे मुद्दे पर आज सपाध्यक्ष अखलेश याडव ने सरकार पर हमला भी बोला अखलेश याडव ने साफ कहा कि केवल दबाव में ही सरकार ने सेंगर पर कारवाई की है विधायक कुलदीब सिंग सेंगर ने गिरफतारी पर कहा था कि उसे सीबी आई ने गिरफतार नहीं किया है बलकि वो पूश्टाज के लिए वहाँ आए हैं लेकिन अब सीबी आई ने सेंगर को 16 घंटे की पूश्टाज के बाद राथ को गिरफतार कर लिया सीबी आई के हाथ में केस आने से पहले तो यूपी पुलिस सेंगर की आवभगत में लग गई इसका अंजान तो आप डीजीपी के उस बयान से भी लगा सकते हैं जिसमें वो सेंगर को माननिय कहते हुए संबोधित कर रहे हैं इसको लेकर अखले श्यादव ने भी डीजीपी पर तंज कसते हुए कहा कि डीजीपी किसी पार्टी का नहीं होता जनता का होता है अखिर कार डीजीपी किसी की पार्टी का नहीं होता है होम सेकेर्टी किसी पार्टी का नहीं होता है इन अधिकारियों के साथ मैंने भी काम किया है और जिस समय DGP पर पॉइंट हुए थे मैंने बढ़ाई दियों से का था हमेने कि उत्तपरेज में अन्यायस मत होने देना जो सबूत इलहाबाद हाई को दिखा जो सबूत CBI को दिखा वो सबूत DGP सहब को नहीं दिखा इस मामले में CBI की तरफ से अभी तक तीन केस दर्ज किये गए हैं गिरफतारी के बाद सेंगर को ना तो किसी से मिलने दिया गया और ना ही उन्हें मोबाईल का इस्तमाल करने की इजास्त मिली यानि अब तक खुले आम डबंगई करने वाले सेंगर की हालत अब पतली हो चुकी है उन्हाव कांड के आरोपी विधाय कुलदीव सिंग को पुलिस गिरफतार ही क्यों करती जब प्रदेश के मुख्या DGP आरोपी विधाय को मानिय कहके संबोधित कर रहे हैं सहयोगी जग्दीश के साथ रजली स्पांडे निस्मल वाइस लखनोव जब हाई कोट में सरकार का पक्ष रख रहे एडवोगेट को ये समझ में नहीं आ रहा था कि विधाय कुलदीव सेंगर की अब तक गिरफतारी नहीं होने के सवाल पर वो क्या जवाब दे ठीक उसी वक्त सीम आदित्यनाथ पितंबरा पीठ में आरती पूजन में लगे थे सवाल उस वक्त से पहले से उठ रहा था कि इस मामले में इतनी धील क्यों वरती जा रही है और उसके बाद एक के बाद एक जो घटना करम सामने आये उसने सीम योगी से लेकर सूबे के पुलिस मुख्या पर सवाल उठाने पर मजबूर कर दिया देखिए ये रिपोर्ट सवाल बड़ा है एंकाउंटर वाली पुलिस क्यों डर गई अपराधियों के खौफ वाली पुलिस क्यों घबरा गई एक कहवत है और इसे शायद आपने अब तक न सुना हो कहवत ये है कि जब नाकामी का दोर शुरू होता है तो निकमापन अपनी जगह बना लेता है और यही निकमापन बन जाता है किसी का पतन इसे कहवत कहें, मुहावरा कहें या फिर कोई दोहा, कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन जो यूपी पुलिस ने कर दिखाया है उससे फर्क पड़ता है, बहुत फर्क पड़ता है गुंडाराज और अप्राध खत्म करने का दावा था गुंडों और बदमाशों के सत्ता में होने का आरोब था दावा था, अप्राधी कोई भी हो, बक्षा नहीं जाएगा योगी की पुलिस ने वो कर दिखाया है जिसका फर्क अप्राधियों से लेकर जनता तक पड़ने वाला है जी हाँ, अप्राधियों में इसका फर्क इसलिए पड़ेगा क्योंकि वो एंकाउंटर वाली पुलिस की बिल्ली वाली छवी देख चुके है जनता को फर्क इसलिए पड़ेगा क्योंकि उसने बहतर कानून विवस्था के नाम पर वोट किया था और रोनाव रेपकेस में पुलिस की काईड़ प्रणाली ने उसके सामने इस तारा सच ला दिया सर, आज उनके अच्छी दवाई होती तो जिन्ता होती आज पथाल को सर, मैं क्या कहूं साब जिस प्रदेश में एंकाउंटर की खबरे हर रोज आ रही हों जिस प्रदेश में अप्राथियों का खौफ हर रोज अकपारों की सुर्खिया बन रहा हो उसी प्रदेश में वही फुलिस एक विधायक की विधायकी के आगे बेवस हो गई ज़र सुनी इस बयान को जो सुबे के पुलिस मुख्या की कुर्सी सभालने के बाद खुद ओपी सिंग न दिया था हमारी वर्यता होगी है यह बयान देते वक्त डीजीपी ओपी सिंग सुबे की जनता को संबोधित कर रहे थे वह भरोसा दिला रहे थे कि प्रदेश में कानून विवस्था को दुरुस्त किया जाएगा अगर किसी बात कर जिक्र सबसे पहले जुबान पर था तो वह के खिलाब अफ्राधों में सकती लाई जाएगी बदमाशों को बिलकुल नहीं छोड़ा जाएगा लेकिन कुर्सी समालने के चार महीने भी पूरे नहीं हुए कि ओपी सिंग साहब ने हाथ खड़े कर दिये समाजवदी पार्टी के अध्यक शकली श्यादव ने प्रमुक स सचिफ से लेकर डीजीपी की कारे प्रणाली पर सवाल खड़े किये हैं हम पूछना चाहते हैं नीचे से लिगे ऊपर तक आज कौन है आज डीजीपी का रोल क्या है होम सेकेटरी का रोल क्या है यह दोनों अधिकारी वरिस्ट बचा रहे थे क्या यह पूरा प्रदेश नहीं जानता इनकी जिम्मेदारी क्या थी कहीं ने कहीं यह जनता को और कानून को दुखा दे रहे थे और नाव रेप केस में पुलिस की हिला हवाली का नतीजा था कि पीड़िता के पिता की मौत हो गई और यह खबर नैशनल मीडिया की हैडलाइन बन गई सत्ता के आगे कानून की मजबूरियों का भी नतीजा यह था कि जिस पुलिस से अपरादी थर्थर कांप रहे थे उसी पुलिस के मुखिया एक रेव की आरूपी विधायक के आगे बेवस हो गए CBI को जांस सौप दी गई को छोटे पुलिस कर्मियों पर कारवाई कर दी गई और विधायक के हुजूरी बचा ली गई उसके बाद CBI अपने गुन दोश के आधार पे जो भी उनके पास साक्षो होगा उस आधार पे विधायक के विरुद कारवाई करेगी चाहे वो अरेस्ट हो चाहे कोई भी चीज हो सरकारी हुकमरानों के सामने है ये कैसी व्यवस्था के बीच आज प्रदेश को लाख़़ा किया है जहां बेबस मासूम और कमजोर लोग न्याय की गुहार लगाते हैं और माननीय बनकर कांड करने वाले लोग प्रशाशन सुलेकर पुलिस तक का संद्रक्षन पाते हैं कहते हैं कि अधिकारी और कर्मचारी किसी खास पार्टी के नहीं होते बल्कि वो जनता के लिए काम करते हैं समीधान उनका धर्म होता है और कानून का पालन करना उनका फर्ज लेकिन यूपी के डीजीपी ओपे सिंग साहब ने तमाम जिम्मेदारियों को ताकपर रख दिया और उनके एंकाउंटर करने वाली पुलिस आरूपे विधाय को छू तक नहीं पाए यह सब कैसे होता रहा देखिए इस रिपोर्ट में तमाम तरह के डवाब बनाएगे तब जाकर के कहीं थोड़ी बहुत कारवाई की यगर कोई दोसी है तो सरकार दोसी है और कोई बचाना चाहता तो सरकार बचाना चाहता योगी सरकार पर अखली श्यादव के नारोपों में कितना दम है इसके लिए आपको पिछले चार दिनों का घटना क्रम याद करना होगा याद करना होगा किस तरह सूबे की सरकार से लेकर पोलिस और प्रशाशन तक एक रेब के आरोपी विधायक के विधायकी के आगे बेबस नज़र आए एक विधायक को बचानी के लिए कानून और जंता के प्रती सरकार की जवाब देही को ताक पर रख दिया गया इसलिए तो आज सपा के अध्यक्ष अखले श्यादव खुले आम सरकार को इसका दोशी बता रहे है कि तमाम तरह के दवाब बनाएगे तब जाकर के कहीं थोड़ी बहुत कारवाई की यह कोई दोशी है तो सरकार दोशी है और कोई बचाना चाहता तो सरकार बचाना चाहते है सूबे में बीजेबी के शुरुआदी शाषनकाल में लोगों को ये लगने लगा था कि यूपी पुलिस के काम करने के तौर तरीकों में अब बदलावा रहा है राज्य के सीम यूगी अधित्राथ भी कई मौकों पर यूपी के बिगड़ती कानून विवस्था को दुरुस्त करने के तमाम दावे करते थे कहा जाता था किसी भी कीमत पर राज्य में कानून करा जुकायम किया जाएगा लेकिन उन्नाओं की घटना ने सौबित कर दिया है कि सिर्फ सरकारें बदलती हैं जनता के लिए उनकी राजनिती परता ही नहीं बदलती जैसा कि आपको बताया क्या हम लोगों ने जो माननीय विधायक जो माननीय विधायक साहब विधायक जी और अभी सिर्फ आरोप लगे हैं ये तमाम बयानात उस वक्त नहीं आते जब एक निर्दोश को यही पोलिस उठा कर जेल में डाल देती है ये तमाम बहाने उस वक्त नहीं बनाये जाते जब आरोप लगते ही किसी को गिरफतार कर लिया जाता है लेकिन अपने माननीय के लिए डीजी भी साहब पूरी तरह लिए नतमस्तक हो गये त стар कि आपको बताया गया हम लोगों ने जो लोगों ने माननीय विधायक माननीय विधायक और विधायक लोगों को ये भी लगने लगा था कि अप्राद और अप्राधियों को काबू करने में योगी सरकार कोई कोता ही नहीं बढ़ते की लेकिन एक साल बाद जो सत सामने आया है उसने पुलस के हजारी एंकाउंटर्स पर सवाल खड़े कर दिये हैं और नाव में एक लड़की ने सत्ता पक्ष के ही एक विधायक पर रेप का आरोप लगाया तो यूपी पुलस और सरकार ने उस विधायक पर महरबानी दिखाने में कोई कोता ही नहीं बढ़ती और इसी ने याद दिला दिया गुंडराज अखले इस यादा पूशते हैं आप क्या हो रहा है कोई बताएगा है हम पूशना चाहते हैं नीचे से लिगे ऊपर तक आज कौन है आज डीजीपी का रोल क्या है होम सेकेटरी के रोल क्या है ये दोनों अधिकारी वरिस्ट बचा रहे थे क्या ये पूरा प्रदेश नहीं जानता इन्की जिंगावी क्या थी कर यहिस्ती कहीं ने जयंता को और कानून को द्हुगा दे रहे उन्नाव की पीडिता ने बीजेपी के एक विधायक पर रेप का आरोप लगाया तो योगी सरकार के साथ पुलिस को भी ये नागवार गुजरा रेप पीडिता लणकी दर्द और भटकी और बाद में उसके पिता की दर्दनाक मौत हो गई और इसी के साथ यूपी पुलिस और स्तरकार का आमानवीय चेहरा एक बार फिर बेनकाब हो गया इस मामले में पुलिस की भाद तब और पिटी जब राजी के डीजीपी ने आरोपी विधायक को माननिये और समानिये शब्दों से संबोधित किया जैसा कि आपको बताया गया हम लोगों ने जो माननिये विधायक जो माननिये विधायक के विरुद जो बलातकार का आरोप लगाया गया है जो चाल एक्यूस को भी समान अगर दे रहे हैं आप विधायक होने के कारण तो मैं समस्ता हूँ कि कोई नहीं अभी दोशी नहीं करार किये गया है वो एक आरोप लगाया है और उस आरोप की जाच उसकी विवेशना हमने CBI को दे दिया है अगर बात आरोपी विधायक की खीजाए तो पिछले दिनों में आरोपी विधायक के बचाओं में कई लोग सामने आए खुद आरोपी विधायक की पत्नी ने भी मीडिया के सामने आकर कहा कि मेरे पती और पीड़ता दोनों का नार्को टेस्ट होना चाहिए बीज़पी की ही एक विधायक साहब सामने आए और कहा कि कोई तीन बच्चों की मां से रेप क्यों करेगा और रही सही का सर डीज़ीपी ओपी सिंग ने पूरी कर दी मीडिया के सामने आरोपी विधायक के नाम के आगे माननी और समानी लगा कर उन्होंने बता दिया कि वह अपराध और अपराधियों को लेकर कितने समविदंशील है डीजीपी के माननीय शब्द पर अखले इस यादव ने अपने ही अंदाज में सब को निशाने पर लिया है उत्त प्रेश का तो हम कह सकते हैं जहां हजारों इंकाउंटर हुए हो सरकार ये दावा करती हो कि इंकाउंटर से कानुवस्ता बहतर हो गई है कि लेकिन वहीं सरकार का असली जहरा उजागर हो गया उननाओ की घतनां से मिकिस तरीके से पुलिस राज्ने बार्टी और से की लोग इस तरीके से न्याइन होने दे रहा थे हमाने हाई COP को हस्त हेप करना पढ़ा है कुई सुप्रीम कोर्सror को हश्त हैप करना पढ़ा केंदर से सालों बाद राजी की कानून व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए नए डीजीपी ओपी सिंग की बेवसी भी सोचने पर मजबूर करती है कि कैसे कोई बड़ा आदमी जो पपराद करता है तो पुलिस उसके आगे कट पुतली की तरह नासती है आईपी सी एक्ट कहता है कि किसी आम आदमी से लेकर विधायक, सांसत या फिर मंतरी की गिरफतारी के अधिकार है इसके बावजूद भी पुलिस को वीवी आईपी लोगों को गिरफतार करने में क्यों डर लगता है ये एक बड़ा सवाल है एक तरफ राज्जी में दुनादर एंकाउंटर की खबरें और दूसरी तरफ आरोपियों को बचाने को लेकर ये उपी पुलिस के नए नए पैतरों ने साबित कर दिया है कि सरकार चाहे किसी के भी हो, उनके रवईये में कोई बदलाब नहीं आता इस पूरे मामले में सरकार से लेकर प्रिशासन और पुलीस की भूमी का सवालों में है ऐसे ही कुछ सवाल नेशनल वोईज भी पूछ रहा है क्यों आरोपी विधाय को माननिय कहकर संभोदित किया गया क्यों आरोपी विधाय को मामले में है तो तमाम सवाल हैं जो आज नेशनल वोईज पूछ रहा है